नमस्कार, स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की। भारत से विदेश सचिव वार्ता का काम जारी। पाकिस्तान ने शुक्रवार को कहा कि भारत पाक शांति प्रक्रिया बहाली को लेकर एक दूसरे के संपर्क में है और विदेश सचिव स्तर की बातचीत के लिए काम किया जा रहा है। भारत में पाकिस्तान के उच्चायुक्त अब्दुल बासित की ओर से भारत के साथ शांति प्रक्रिया निलंबित होने की बात कहने के एक सप्ताह बाद ये बयान आया है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता नफीस जकरिया ने साप्ताहिक मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि भारत पाक एक दूसरे के करीब आने के लिए विकल्पों की तलाश कर रहे हैं। दोनों देश एक दूसरे के संपर्क में हैं। जकरिया ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पिछले साल दिसंबर में पाकिस्तान की यात्रा के दौरान ये निर्णय लिया गया था कि दोनों देशों के विदेश सचिवों की जल्द बैठक होगी। भारत के साथ बातचीत का रास्ता अब भी खुला होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि हाँ, बातचीत ही बेहतर विकल्प है। दो देशों के बीच बातचीत और संपर्क बना रहना कूटनीति है। भारत और अमेरिका के सैन्य संबंध गहरे हुए। कमांडर। अमेरिका के एक शीर्ष कमांडर ने कहा है कि भारत और अमेरिका के बीच सैन्य संबंध गहरे हुए हैं क्योंकि दोनों देशों के बलों के संयुक्त प्रशिक्षण एवं सैन्य अभ्यासों में भागीदारी में इजाफा हुआ है। अमेरिकी प्रशांत कमान के commander admiral Harry B Harris ने शनिवार को कांग्रेस की एक सुनवाई के दौरान सांसदों को बताया कि भारत के साथ हमारे द्विपक्षीय संबंधों में आई नई गति प्रशांत कमान के बेहद आशाजनक रणनीतिक अवसर को दर्शाती है। उन्होंने कहा कि अमेरिका और भारत की सेनाओं के बीच के संबंध गहरे हुए हैं क्योंकि ये दोनों बल एक साथ प्रशिक्षण और संचालन को बढ़ा रहे हैं। उन्होंने कहा कि पिछले साल जनवरी में राष्ट्रपति बराक ओबामा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एशिया प्रशांत एवं हिंद महासागर क्षेत्र के एक संयुक्त रणनीतिक विजन पर हस्ताक्षर किए थे। ये ऐतिहासिक दस्तावेज उस क्षेत्र के लिए साझा विचारों और हितों को प्रदर्शित करता है। तकनीकी खराबी के कारण रेड लाइन पर अटकी मेट्रो। दिल्ली मेट्रो की रिठाला के दिलशाद गार्डन के बीच चलने वाली रेड लाइन पर आज बिजली का तार टूटने के कारण सेवा बुरी तरह प्रभावित हुई। तार टूटते ही इस लाइन पर ट्रेनों का आवागमन रुक गया और पूरी लाइन पर जहां तहां ट्रेनें खड़ी होने के कारण इनमें बड़ी संख्या में यात्री फंस गए। लोगों को अपने गंतव्य तक पहुंचने में एक घंटे से भी ज्यादा देरी हुई। राजधानी में ऑड इवन योजना का पहला दिन होने के कारण ट्रेनों में अच्छी खासी भीड़ थी। रेड लाइन के स्टेशन से यात्रियों को वापस लौटना पड़ा।
सेल्फी ले रहे छात्र की ट्रेन की चपेट में आकर मौत। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले में शुक्रवार को सेल्फी लेने के प्रयास में एक स्कूली छात्र की रेल की चपेट में आकर दर्दनाक मौत हो गई। सहारनपुर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक RPS Yadav ने बताया कि आज सुबह कोतवाली थाना क्षेत्र के तहत लिंक रोड निवासी 16 वर्षीय कार्तिक कक्कड़ अपने 3 साथियों समीर, प्रत्युष और रोहित के साथ सुबह साइकिल से सैर के दौरान दिल्ली रोड स्थित चुनेहटी रेलवे फाटक गया था। कार्तिक रेलवे फाटक पर सेल्फी लेने की कोशिश में रेल की पटरी के पास आ गया और वहां से गुजर रही हरिद्वार अजमेर एक्सप्रेस की चपेट में आ गया। ट्रेन के पहिए में फंसकर कार्तिक करीब 500 मीटर तक घिसटता चला गया, जिससे कार्तिक के दोनों पैर और एक हाथ कट गया। मौके पर ही कार्तिक की दर्दनाक मौत हो गई। कन्हैया को जान से मारने की धमकी, बस में पत्र के साथ मिली पिस्तौल। कश्मीरी गेट आईएसबीटी और जेएनयू परिसर के बीच चलने वाली बस में एक देसी पिस्तौल और जेएनयू छात्र संघ अध्यक्ष कन्हैया कुमार के खिलाफ लिखा धमकी भरा पत्र बरामद हुआ। पिस्तौल के साथ जो पत्र बरामद हुआ है उसमें लिखा है, जेएनयू परिसर में एक विवादित समारोह के चलते देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार किए गए कन्हैया और उमर खालिद का सिर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। ऐसा माना जा रहा है कि यह पत्र उसी व्यक्ति ने लिखा है जिसने छात्र नेता को फेसबुक पर धमकी दी थी। इस घटना के बाद दिल्ली पुलिस कन्हैया की सुरक्षा बढ़ाने पर विचार कर रही है। वेबदुनिया समाचार में फिलहाल इतना ही। लगातार खबरों और अन्य जानकारियों को जानने के लिए लॉगिन करें हमारी वेबसाइट www.webdunia.com पर।